फाइनली maruti suzuki अपनी पहली ईवी india में लॉन्च करने की तैयारी कर रही है। अब मारुति नींद से उठ चुकी है जब टाटा पर मंथ 4000 से 7000 ईवी कार सेल कर रहा है और 76% ईवी मार्केट शेयर को होल्ड करता है। ऐसे तो मारुति 2020 में वैगनार ईवी को लॉन्च करने की एक नाकाम कोशिश कर चुका है, पर कोविड के कारण इन्हें सेल का डर था तो कंपनी ने अपने हाथ वापस खींच लिए। बट अब 65% ईवी मार्केट की ग्रोथ को देखकर ये फिर से कुछ कारों के ग्लोबल लॉन्च की तैयारी कर रहे हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो बनाने में बहुत सारी रिसर्च और टाइम लगता है, तो उसके लिए एक लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम पेड रिव्यू नहीं देते। suzuki की अपकमिंग ईवी जो इंडियन पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है, उसमें ewx और evx दोनों शामिल है। ewx next generation WagonR EV और evx एक कॉम्पैक्ट suv है। evx upcoming Creta EV, Seltos EV, Curvv EV से कंपीट करेगी, ऐसा इनका मानना है। इन कार्स को जापान मोबिलिटी शो 2023 में शोकेस किया जाएगा, जो 26 अक्टूबर से 5 नवंबर तक चलेगा। ewx मूल रूप से एक कई कार होगी। इसकी तैंतीस सौ पिचानवे एम एम लंबाई, चौदह सौ पिचहत्तर एम एम चौड़ाई और सोलह सौ बीस एम एम हाइट होगी। फुल चार्ज में ये 230 किलोमीटर की रेंज प्रोवाइड करेगी और टेक्निकल डिटेल्स आने वाले दिनों में सामने आ जाएंगे। सेम वैगनार की तरह ewx का भी बॉक्सी डिजाइन है। ये साइज में कॉम्पैक्ट है, इसलिए काफी अट्रैक्टिव भी लगती है। इसके लिए एक लाइक तो बनता है दोस्तों। कुछ और भी कार्स है जो पाइपलाइन में है, उनके कॉन्सेप्ट मॉडल शोकेस किए जाएंगे, जिसमें फर्स्ट कार है ई एवरी, जो स्मॉल बिजनेसेस और डेली यूज के काम के लिए तैयार की जा रही है। इसे suzuki, Toyota और दाइहात्सु के जॉइंट वेंचर से इसको डेवलप किया जा रहा है। इसमें सभी जापानी जायंट्स की टेक्नोलॉजी लगी है। इसके लिए एक शेयर तो बनता है यार। सेकंड कार है स्पेसिया कॉन्सेप्ट और स्पेसिया कस्टम कॉन्सेप्ट। ये कार काफी अट्रैक्टिव और लॉन्ग जर्नी के लिए काफी कंफर्टेबल होने वाली है। वैसे तो मारुति ने इसको 2023 ऑटो एक्सपो में शो भी किया था, बट उसके बाद इसमें काफी चेंजेस किए गए हैं। evx की बहुत इंपॉर्टेंस है क्योंकि यह suzuki की फर्स्ट ग्लोबल स्ट्रेटेजिक ईवी होने वाली है। ये तैंतालीस सौ एम एम लेंथ के साथ अट्ठारह सौ एम एम विड्थ और सोलह सौ एम एम हाइट मिलने वाली है। इसमें 500 किलोमीटर की रेंज होगी। यह अपनी electronically control four by four technology में सक्सेस होगी या नहीं, ये देखने वाला होगा। इसमें इंटीग्रेटेड इंफोटेनमेंट सिस्टम और digital display, vertical AC vent, centre console पर एक रोटरी कंट्रोलर और 2 spoke flat bottom steering wheel जैसे फीचर्स मिलने की उम्मीद है। खैर, मारुति ईवी सेक्टर में कुछ उखाड़ पाती है या नहीं, ये तो टाइम ही बताएगा, क्योंकि इंडियन ईवी सेक्टर में इनको काफ़ी स्ट्रॉन्ग प्लेयर मिलने वाले हैं। आपको क्या लगता है, अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें।